Study IQ IS अब तयारी हुई Affordable History of Somnath Welcome to Study IQ मेरा नाम है आदेश सिंग दुस्तों भारत में उत्तर से लेकर दक्षन और पूरब से लेकर पश्चिम तक अनेको मंदिर हैं ये मंदिर अलग-अलग देवी देवताओं को समर्पित हैं और अलग-अलग कालखंड में इनकी स्थापना हुई और इन सभी मंदिरों की अपनी एक अलग कहानी भी है इन मंदिरों से लोगों की न सिर्फ आस्था जूड़ी हुई है बलकि अनेकों परिवारों का पालन पोशन भी इनके द्वारा होता आ रहा है ऐसा ही एक मंदिर स्थित है भारत की पश्चिमी छोर पर जिसका एक लंबा इतिहास और दिल्चस्प सफर रहा है जियां, हम बात कर रहे हैं गुजरात के वेरावल में लोकेटिट फेमस और हिस्टॉरिकल हिंदू टेंपल यानि सुमनात मंदिर या देव बातन की जियोतरलिंग अश्राइन्स में से सबसे पहला जियोतरलिंग माना जाता है अक्सर जब हम मॉनिमेंट्स की बात करते हैं तो उसको कब और किसने बनवाया इसका जिक्र जरूर होता है पर गुजरात का ये सुमनात टेंपल अपने कंस्ट्रक्शन के मामले में एकदम यूनीक है क्यूंकि हिंदू मिथॉलजी के अकॉर्डिंग सबसे पहले सुमनात टेंपल का स्ट्रॉक्चर किसी मानव ने नहीं बलकि खुद लॉर्ड सोम या मून गॉड ने कंस्ट्रक्ट किया था हला कि अगर हिस्टॉरिकल पॉइंट अव यू से भी देखें तो 1951 के अपने फाइनल कंस्ट्रॉक्शन से पहले इसे कई बार डिस्ट्रॉई किया गया और कई अलग-अलग रूलर्ज ने इसे रिकंस्ट्रॉक्ट कराया लेकिन अभी भी ये अंक्लियर है कि सोमनात टेम्पल के फर्स्ट स्ट्रॉक्चर को एक्जैकली कब बनाया गया जो 1st millennium के early century से 9th century CE के बीच माना जाता है अगर बात करें structure की तो ये temple 3 major parts में divided है यानि गर्भग्रिह, सभा मंडप और नृत्य मंडप साथ ही इसकी peak की उचाई 150 feet है और peak पर लगे earn का weight 10 ton है इसके अलावा temple का main flag 27 feet की उचाई का है तो दोस्तो आईए बिना किसी देरी के समझते हैं इस great architectural marvel के दिल्चस्प इतिहास को History of Somnath दोस्तो सूमनाथ की site ancient times से ही एक pilgrimage site रही है जिसकी वजह थी इसका एक त्रिवेनी संगम होना यानि कपिला, हेरन और सरस्वती river का confluence और mythology के हिसाब से कहा जाता है कि जब एक curse के चलते moon god सोम अपनी luster यानि चमक हो देते हैं तब इसी site पर सरस्वती river में नहाने से उन्हें अपना luster वापस मिल जाता है यानि जिसे हम waxing और waning of moon के नाम से जानते हैं Interesting बात यह है दोस्तों की इसी tradition के चलते इस town का नाम प्रभास यानि लस्टर पड़ा इस town के alternative names जैसे सोमेशवर या सोमनाद भी इसी traditional tales से arise हुए हैं हलाकि सोमेशवर नाम का history में mention 9th century के starting से देखने को मिला इसका mention 805 से 833 AD तक rule करने वाले गुर्जर प्रतिहार किंग नाग भट्टा 2 के records में मिलता है जिसमें कहा गया है कि उन्होंने सौराष्टर में कई pilgrimage sites विजिट की including सोमेशवर हलाकि इस record पर historian रोमिला थापर कहती हैं कि ये records temple existence को imply नहीं करते हैं और उस समय तक ये बस एक pilgrimage site मात रही था हलाकि ऐसा माना जाता है कि possibly चालुक्या king मूल राज ने सोम यानि moon god को dedicated temples पहली बार इस site पर 997 CE में बनाए लिकिन कुछ historians ये भी मानते हैं कि शायद मूल राज ने बस पहले से बने एक smaller temple को renovate कराया होगा 1950 के बाद हुए सोमनाथ site के excavations ने सोमनाथ temple के earliest known versions के कुछ facts को reveal किया excavations में एक 10th century temple के foundation stones मिले और साथी एक temple के well decorated version के notable broken parts और details मिले जिसे गुजराती historian मदुसुदन धाकी महमूद गजनी द्वारा destroy किया हुआ temple मानते हैं साथी excavation करने वाले archaeologist B.K. थापर कहते हैं कि 9th century में सोमनाथ पाटन पर एक temple structure definitely था हाला कि उससे पहले ऐसा कुछ नहीं था सोमनाथ को लेकर सबसे infamous event 1026 में हुआ जब भीमा वन के rule में Turkish Muslim ruler महमूद अव गजनी ने सोमनाथ temple को raid और plunder किया साथी temple की जोतर लिंग को भी तोड़ दिया गया और इस loot में गजनी अपने साथ 20 million dinar's की wealth ले गया हाला कि 1038 AD के गुआ के एक कदम king के inscription पर रिलाई करते हुए रोमिला थापर मानती है कि 1026 के घजनी के raid के बाद temple की condition unclear है क्यूंकि ये inscription temple की condition या घजनी के raids पर puzzlingly silent था इस inscription से पता चलता है कि temple को सिर्फ 12 years में quickly repair किया गया था और 1038 आते आते फिर से ये एक active pilgrimage site बन गया था रोमिला थापर इसका ये मतलब निकालती है कि घजनी raid में temple का complete destruction न होकर शायद सिर्फ desecration हुआ हो खैर महमूद अफगजनी की 1026 AD की इस raid को 11th century के Persian scholar अलबरूनी ने भी confirm किया था अलबरूनी महमूद अफगजनी के courtier थे और उन्होंने 1017 से 1030 AD के बीच कई occasions पर महमूद के troops को accompany किया इसके अलाबा अलबरूनी regular intervals में North West Indian Subcontinent region में भी रहे थे अलबरूनी के साथ साथ 1026 CE की इस raid को और भी कई Islamic historians जैसे गर्दीजी, इबन जाफिर और इबन अलाथेर ने भी confirm किया है अलबरूनी ने ये लिखा है कि महमूद ने सुमनाथ टेंपल को destroy किया और उसके raids का motive सिर्फ temple को plunder करना ही नहीं, बलकि एक true Muslim के righteous iconoclasm को satisfy करना भी था और महमूद जब वापस गजनी लोटा, तो वो हिंदू temples के costly spoil से लेटन था हलाकि अलबरूनी इन raids को obliquely criticize करते हैं, जिसकी वजह थी Indian prosperity का ruin किया जाना raids की वजह से सभी foreigners को लेकर हिंदूस में antagonism का develop होना और साथ ही महमूद के conquered region से हिंदू sciences के scholars का large scale पर departure करना बरूनी के अलावा South Asian history और Islamic studies scholar जमाल मलिक के according 1026 में, गुजरात के well-known pilgrimage सोमनाथ temple के destruction ने महमूद की icon of Islam के role को create करने में major role play किया साथी इस temple का destruction, Islamic iconoclasm के Persian stories में एक crucial topic बन गया 11th century और उसके बाद के कई Islamic historians ने अपने publications में सोमनाथ के destruction को एक righteous exemplary deed के form में include किया एक तरफ जहां इस बात ने Persian side को epic of conquest की cultural memory के थूँ inspire किया और इन्ही stories और chronicles ने महमूद को परजिया में Muslims के exemplary hero और Islamic warrior के status पर elevate किया तो वहीं सोमनाथ ने Hindus को अपने recovery, rebuilding की tales और epics of resistance के through inspire किया. हनाकि 1169 के एक inscription के records के अनुसार 1143 से 1172 AD तक rule करने वाले कुमार अपाला ने wooden temple को replace कर सोमनाथ temple को excellent stone work के साथ rebuild किया और इसमें jewels stud कराएं. लेकिन 1299 में अलाउदीन खिल जी की आमी को lead करते हुए उलुग खान ने गुजरात का invasion किया और वागहिला किंग करन को हराने के साथ ही सोमनाथ temple को फिर से plunder किया गया. जिसके बाद 15th century के कानहाडे प्रबंद और 17th century की नैनसीरी ख्यात में लिखा मिलता है कि जालौर के चहामणा राजा रावल कानहडदे ने जालौर के नस्दीक डेली आर्मी पर अटैक करके सोमनाथ आइडल को रिकावर किया और हिंदू प्रिजनर्स को रिलीज कराया. लेकिन कई और sources का मानना है कि आइडल को डेली ले जाया गया था और वहां पर उसे मुजलिम्स के पैरों से क्रश कराया गया. ऐसा क्लीम करने वाले sources में अमीर खुसरो का, खजैन उल-फुत्व, जियाओदीन बर्नी का, तारीख फिरोजी शाही और जीना प्रभासूरी का विविद तीर्थ कल्प जैसे contemporary और निया contemporary sources शामिल हैं. इसी लिए possibility ये भी हो सकती है कि सुमनाथ आइडिल के कानर दे द्वारा rescue की स्टॉरी post contemporary writers की एक fabrication हो. हलांकि ये possibility भी बताई जाती है कि खल्जी की आर्मी अपने साथ multiple आइडिल्स को डेली ले जा रही थी. और शायद कानर दे की आर्मी ने उसमें से एक को retrieve कर लिया हूँ. खैर इसके बाद 1308 में सौराश्ट के चुडासमा किंग महिपाल वन ने temple को rebuild कराया और 1331 से 1351 के बीच उनके बेटे खेंगराने यहां लिंगम को स्थापित कराया. हलांकि एक बार और फिर 1395 में मंदिर को डेली सल्तनत के अंडर गुजरात के लास्ट गवनर जफर खाना ने डिस्ट्रॉई किया और आने वाले कुछ ही सालों में फिर से 1451 में गुजरात के सुल्तान महमूद बेगडा ने temple को desecrate किया. मुजलिम रूलर्स के सोमनाथ temple को भी destroy करने के orders दिये. और अंगजेव ने साथ ही ये warning भी दी थी कि अगर हिंदूज ने temple में worship को दोबारा revive किया तो temple को completely demolish कर दिया जाएगा. हना कि Northern India में Maratha expansion के चलते कई deteriorated temples को revive किया गया और 1783 में इंद और की माहरानी अहिल्याबाई होल करने सोमनाथ temple को rebuild कर आया. आज इस temple को old सोमनाथ या अहिल्याबाई मंदर के नाम से जाना जाता है, जो main सोमनाथ मंदर से 200 मीटर की दूरी पर स्थित है. दोस्तों इस तरह medieval period में सोमनाथ मंदर ने अनिकों आक्रमानों का सामना किया. अब आगे देखते हैं ब्रिटिश राज के समय इसके इतिहास को. वैसे तो उस दोरान बहुत खास development नहीं हुए, लेकिन ब्रिटिश राज के time Proclamation of the Gates एक famous event रहा. आईए जानते हैं इसके बारे में. ब्रिटिश राज और सोमनाथ दोस्तो 1842 में ब्रिटिश इंडिया के गवनर जेनरल Lord Allen Brer ने Proclamation of the Gates इशू किया. जिसके तहट उन्होंने अफगानिस्तान में काबुल की बैटल फाइट कर रही ब्रिटिश आमी को ये orders दिये कि वो गजनी होते हुए इंडिया आएं और महमूद अफगजनी के टूम से सैंडल्वोड Gates को वापस इंडिया लेकर आएं. ऐसा माना जाता था कि ये Gates महमूद सोमनाथ टेंपल के प्लंडर के टाइम यहां से ले गया था. और Allen Brer के इंस्ट्रक्शन्स के चलते जेनरल William Nott ने September 1842 में Gates को रिमूव कर लिया और Sixth Jart Light Infantry की एक पूरी रेजिमेंट को वो Gates इंडिया लाने के काम में लगाया गया. हाला कि इंडिया आने पर वो Gates ना तो गुजरात डिजाइन के पाए गये और ना ही इंडियन डिजाइन के. साथ ही वो Gates सैंडल वूड के न होकर घजनी नेटिव देयोदार ट्रीज के थे. जिसके चलते इन्हें सोमनाथ से authentic नहीं माना गया. हाला कि ये Gates आज भी आगरा फोर्ट के Arsenal स्टोर रूम में प्लेस्ट हैं. आईए अब आगे बढ़ते हैं और पोस्ट इंडिपेंडेंस पीरिएड में हुए सोमनाथ टेंबल के reconstruction की बात करते हैं. रीकंस्ट्रक्शन डॉरिंग 1950 तो 1951. दोस्तों इंडिपेंडेंस के पहले वेरावल जुनागर स्टेट का पार्ट था, जिसके रूलर ने 1947 में पाकिस्तान जॉइन करने का फैसला कर लिया था. इंडिया ने इस एक्सेशन को कंटेस्ट किया और एक रेफेरेंडम ओगनाइज करने के बाद जुनागर को एनेक्स कर लिया गया. जिसके बाद 12 नुवेंबर 1947 को इंडिया के डेपीटी प्राइम मिनिस्टर वल्लबाई पतेल स्टेट स्टेबिलाइजेशन के लिए आमी को डारेक्ट करने जुनागर जाते हैं. उसी विजिट में उन्हों ने एक बार फिर से सोमनाथ टेंपल के रीकंस्ट्रक्शन के और इसके बाद जब पतेल, केम मुन्शी और कॉंग्रेस के बाकी लीडर्स सोमनाथ के कंस्ट्रक्शन के प्रोबोजल को लेकर गांधी जी के पास पहुंचे तो गांधी जी ने इस मूव को सपोर्ट किया. साथ ही उनका कहना था कि रीकंस्ट्रक्शन में लगने वाला पैसा पब्लिक से कलेक्ट किया जाए और टेंपल को स्टेट से फंडिड नहीं होना चाहिए. जहां एक तरफ प्रोजेक्ट से असोसियेट होना गांधी जी ने खुद के लिए प्राउड मोमेंट बताया था, तो वहीं रेनोवेशन से पहले ही गांधी और पटेल की डेथ हो गई. जिसके बाद कंस्ट्रक्शन का काम फिर केम मुन्शी के अंडर कंटीनियू रहा, जो कि उस समय प्राइम मिनिस्टर पंडिज जवाहरलाल नहरू के कैबिनेट में फूड एंड सिविल सप्लाइज मिनिस्टर थे. कंस्ट्रक्शन फेज में ऑक्टोबर 1950 में रुइन्स को पुलडाउन किया गया. साथी टेंपल साइट पर प्रेजेंट मॉस्क को कंस्ट्रक्शन वियकल्स की हेल्प से कुछ किलोमेटर्स दूर शिफ्ट कर दिया गया. और फाइनली 11 में 1951 को कियम मुंशी के इंविटेशन पर रुपब्लिक अव इंडिया के फर्स्ट प्रेजेंट राजेंदर प्रसाद ने टेंपल के लिए इंस्टॉलेशन सेरिमनी को परफॉर्म किया. दोस्तो इस हिस्टॉरिकली सिगनिफिकन्ट टेंपल के हिस्ट्री को समझने के लिए सुमनाथ टेंपल साइट और कोस्ट लाइन को आर्कियोलोजिकल एविदेंस के लिए कई बार एक्सकेवेट किया गया. आईए समझते हैं इस मॉन्यूमेंट के आर्किटेक्चुरल हिस में से एक B.K. थापर लीड कर रहे थे. B.K. थापर की स्टडी ने 10th सेंचरी या उससे पहले के एक लाज टेंपल के डारेक्ट और सबस्टैंशल एविदेंस प्रिजेंट किये. साथी थापर ने ये एस्टिमेट किया कि उल्डर टेंपल लगभग 9th सेंचरी का बना हुआ था. इसके अलावा थापर स्टडी में कई आर्टिफाक्ट और रूइन्स एंचिन स्क्रिप्ट के एविदेंस के साथ पाए गए, जो बेसिकली ब्रामी या उसके बाद की प्रोटो नागरी या नागरी स्क्रिप्ट थी. दोस्तों, एंचिन स्क्रिप्ट में मिले य किया गया. इस बार कई लोकेशन्स पर डीपर डिगिंग्स की गई, जिसने हुमन सेटलमेट के फाइव पीरियड्स के एविदेंस रिपोर्ट किये. इसके बार 1992 में M.K. धावलिकर और Indus Valley Studies के लिए फेमस आर्कियोलिजिस्ट ग्रेगरी पॉशल ने प्रभाष पाटन पर अपनी आकेलोजिकल डिसकवरीज के एनालेसिस की रिपोर्ट सब्मिट की. और इनकी एनालेसिस में सुमनात साइट, प्री 2nd Millenium BCE पीरियड से ही ancient human settlement के एविदेंस शो करती है. साथ ही उन्होंने इसमें एक पीरियड को प्री हरपन फेस के फॉर्म में भी डेट किया है. ल जो भी एविदेंस अवेलेबल थे, उनमें से कोई भी प्री 1st Millenium BCE एरा के सुसाइटी और कल्चर से डायरेक्ट लिंक्ट नहीं था. लेकिन वो कहते हैं कि इस बात के परसुएसिव एविदेंस मिलते हैं कि प्रभास पार्टन एक अरली हरपन साइट थी, जहां सेडिमें के साथ हिंदूइजम के फ्रीक्वेंट अप एंड डाउन का भी important symbol रहा. कई foreign invasions और structural damages के बाद भी इस temple का एक active pilgrimage site बने रहना, न सिर्फ इस मंदिर की importance को, बलकि हिंदूइजम के resilient nature को भी represent करता है. इसके अलावा इस temple के reconstructions, contemporary Indian society के cultural heritage और cultural memory को बनाए रखने के efforts को भी दिखाता है. दोस्तों, सुमनाथ temple के tourism को बढ़ाने के लिए और local population के welfare को ensure करने के लिए, उस region में monetary investments एक बड़े boon साबित होंगे, और present government द्वारा इस दिशा में लिए जा रहे initiatives वाकई प्रेजबधी हैं. Study IQ IS, अब तयारी हुई affordable.